Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.
Canada भर में कोरोना वायरस के फैलाव का सिलसिला जारी। मुतासर होने वाले अफराद की तादाद एक लाख तेरह सौ सैंतीस हो गई है। ऐसा आला जो मेडिकल मास्क को जरासीम से पाक करता है, इसे कनाडा में फ़रोख्त नहीं किया जा सकता, क्योंकि इसके बनाने वालों के मुताबिक इसकी मंजूरी अभी तक रुकी हुई है। मॉन्ट्रियल में शहरियों की जानिब से पुलिस के हाथों मकामी कबायलियों के कत्ल के ख़िलाफ़ एहतजाज किया गया, जिसमें शहरियों ने तब्दीली का मुतालबा किया। कनाडा में पुलिस की फायरिंग से पाकिस्तानी निजात शहरी जाँ बहक, पाकिस्तानी कम्युनिटी की मजम्मत। पुलिस ने अपने अहलकारों के ख़िलाफ़ तफ्तीश का आगाज़ कर दिया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को एक बार फिर अपोजिशन और चंद पार्टी रहनुमाओं की जानिब से शदीद तनकीद का सामना है। ट्रंप ने गुज़िश्ता रोज़ कोरोना टेस्टिंग की रफ्तार कम करने का हुक्म दिया था। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद नब्बे लाख सड़सठ हज़ार छः सौ छियासी तक जा पहुँची है, जबकि इससे हलाकतें चार लाख सत्तर हज़ार सात सौ बानवे हो गईं। हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरें तफसील के साथ।
Canadian वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि कनाडा चाइना के दो Canadian शहरियों पर जासूसी के इल्ज़ाम को चीनी टेक एग्जीक्यूटिव की गिरफ्तारी से जोड़ता रहेगा। इससे चंद घंटे कबल उन्होंने बयान दिया था कि चाइना गैर जिम्मेदाराना बयानात देने से बाज रहे। ट्रूडो का कहना था कि जब माइकल कोवरिग और माइकल स्पेवर को गिरफ्तार किया था तो इब्तदाई दिनों में चीनी हुक्काम इसे मेंग की गिरफ्तारी से जोड़ते दिखाई दिए। उनका कहना था कि चीनी हुकूमत की जानिब से किया जाने वाला ये फैसला शुरू से ही सियासी रहा है और हम इसे मुस्तरद करते आए हैं।
From the very beginning, uh, Chinese authorities have uh, made a direct link between the detention of these two Canadians uh, with uh, the judicial process underway in the case of their citizen, uh, uh, Madame Meng. Um, we obviously have a fully independent judicial system that will uh, continue along its way, and we uh, condemn the arbitrary detention of these two Canadian citizens. We continue uh, to push for more and better consular access and conditions for them.
Trudeau से जब गैर मुल्की सफ़र को खोलने के हवाले से सवाल किया गया तो उनका कहना था कि कनाडा इस मामले में बहुत मोहतात है, क्योंकि कुछ ममालिक में कोरोना वायरस के केसेस बढ़ते देखे हैं। उनका कहना था कि अपने लोगों की सेहत और हिफाजत हमारी पहली तरजीह है। ट्रूडो ने कहा कि अगर कनाडा बहुत तेजी से आगे बढ़ता है तो इससे कोरोना वायरस की दूसरी लहर आने और दोबारा से लॉकडाउन लगाने का खदशा है।
We know that reopening too quickly or carelessly would lead us to a resurgence that might well force us to go back into lockdown, to, uh, to shut down the economy once again, and nobody wants that. That's why we have significant supports out uh, for industries, for businesses, large and small, and for Canadians to be able to make it through the coming months.
But we are going to be very, very careful about when and how we start reopening international borders.
Canada भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद आठ हज़ार चार सौ तीस तक जा पहुँची है। तफसीलात इस रिपोर्ट में।
कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव का सिलसिला जारी है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासर होने वाले अफराद की तादाद एक लाख तेरह सौ सैंतीस हो गई है। मुल्क भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद आठ हज़ार चार सौ तेईस तक जा पहुँची है।
And coming together as a whole really makes, you know, feel like you're doing something.
क्यूबिक सूबा कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासर हुआ है, ताहम वहाँ अब कोरोना वायरस के केसेस में कमी आने लगी। सूबे भर में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद चौवन हज़ार सात सौ छियासठ हो गई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद पाँच हज़ार चार सौ सत्रह तक पहुँच चुकी है। ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस से तैंतीस हज़ार चार सौ छिहत्तर अफराद मुतासिर हुए हैं, जबकि हलाक होने वाले अफराद की तादाद दो हज़ार छः सौ छः है। अल्बर्टा में सात हज़ार सात सौ चार अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हुए हैं, जबकि एक सौ बावन अफराद कोरोना वायरस के बायस हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में सत्ताईस सौ नब्बे अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद एक सौ अड़सठ है।
People wanting to help and coming together as a whole really makes, you know, feel like you're doing something.
मॉन्ट्रियल की एक कंपनी डिवाइस की मंजूरी की मुंतज़िर है जो मास्क को जरासीम से पाक करती है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
मॉन्ट्रियल की एक कंपनी डिवाइस की मंजूरी की मुंतज़िर है जो मास्क को जरासीम से पाक करती है। ऐसा आला जो मेडिकल मास्क को जरासीम से पाक करता है उसे कनाडा में फ़रोख्त नहीं किया जा सकता, क्योंकि उसके बनाने वालों के मुताबिक उसकी मंजूरी अभी रुकी हुई है। सेंट लॉरेंट की कंपनी सिनोक्स स्टीरो मास्क नामी डिवाइस बना रही है और बेच रही है, जिससे एन नाइन्टी फाइव और सर्जिकल मास्क को दस बार तक जरासीम से पाक करके दोबारा इस्तेमाल किया जा सकता है। जरासीम कुशी का अमल तीन मिनट तक रहता है और माइक्रो हयातियात के डीएनए या आरएनए को तोड़ने के लिए अल्ट्रा वायलेट लाइट का इस्तेमाल किया जाता है। कंपनी का कहना है कि हेल्थ अथॉरिटीज मास्क की लागत पर नब्बे फीसद तक बचत कर सकेंगे। अगरचा उसे फ्रांस में इस्तेमाल के लिए मंजूर किया गया है, ताहम मॉन्ट्रियल के सेहत के हुकाम ने उसकी मंजूरी में धीमी रफ्तार का मुजाहरा किया है, जबकि कंपनी ने एक ही वक्त में कनाडा और फ्रांस दोनों ममालिक में मंजूरी के लिए आला पेश किया था।
डाउनटाउन मॉन्ट्रियल में होने वाले एहतजाज में शरीक मुज़ाहिरीन का कहना था कि इन्हें सियाह फाम कम्युनिटी की हिमायत हासिल है, जो मॉन्ट्रियल समेत शुमाली अमरीका में नस्ली तास्सुब और पुलिस गर्दी का शिकार रहते हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
मॉन्ट्रियल में शहरियों की जानिब से पुलिस के हाथों मुकामी कबायलियों के कत्ल के खिलाफ एहतजाज किया गया, जिसमें शहरियों ने तब्दीली का मुतालबा किया। मुजाहिरीन से खिताब करते हुए मुकर्ररीन का कहना था कि पुलिस के फंड्स में कमी की जानी चाहिए। इस क्यू प्रोजेक्ट में काम करने वाली एक खातून का कहना था कि मैं बीस साल से ये काम कर रही हूँ, इस काम के लिए किसी बंदूक की ज़रूरत नहीं होती। इस क्यू प्रोजेक्ट का मकसद गुमशुदगियों को रोकना और मुतासरीन की मदद करना है। मुजाहिरीन का कहना था कि उन्हें सियाह फाम कम्युनिटी की हिमायत हासिल है, जो मॉन्ट्रियल समेत शुमाली अमरीका में नस्ली तास्सुब और पुलिस गर्दी का शिकार रहते हैं।
कनाडा के शहर मिसीसागा में पुलिस ने फायरिंग करके पाकिस्तानी निसाब Canadian शहरी एजाज चौधरी को हलाक कर दिया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा में पुलिस की फायरिंग से पाकिस्तानी निजात शहरी जाँ बहक हो गया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कनाडा के शहर मिसिसागा में पुलिस ने फायरिंग करके पाकिस्तानी निजात Canadian शहरी एजाज चौधरी को हलाक कर दिया। टोरंटो में रिहाइश पजीर एजाज अहमद चौधरी जहनी मरीज था और अद्वियात ना लेने पर अहल खाना ने पुलिस की मदद तलब की थी। पुलिस अहलकार एजाज चौधरी के अपार्टमेंट में दाखिल हुए तो उसके हाथ में छुरी थी, जिसे देखकर अहलकारों ने उस पर फायरिंग कर दी और वो जाँ बहक हो गया। पुलिस के तफ्तीशी अफसर के मुताबिक बासठ साल एजाज चौधरी जहनी मरीज था और उनके घर वालों ने पुलिस को फ़ोन करके मदद तलब की थी क्योंकि वो अपनी अद्वियात नहीं ले रहा था। ताहम जैसे ही पुलिस अहलकार उनके घर में दाखिल हुए, इस शख्स के हाथ में हथियार था जिस पर अहलकारों ने फ़ौरन से फायरिंग कर दी, जिसके नतीजे में वो जाँ बहक हो गया। एजाज चौधरी के भतीजे मोहम्मद चौधरी ने कहा कि उनके अंकल दिमागी बीमारी समेत दीगर बीमारियों में मुब्तला थे, लेकिन वो किसी के लिए ख़तरा नहीं थे। दूसरी जानिब पुलिस फायरिंग के नतीजे के बाद एजाज चौधरी की हलाकत पर पाकिस्तानी कम्युनिटी ने शदीद तशवीश का इजहार किया है, जबकि पुलिस ने अपने अहलकारों के खिलाफ तफ्तीश का आगाज़ कर दिया है।
नैन्सी पेलोसी ने कहा है कि सदर ट्रंप इखलाकी तौर पर ठीक नहीं और ना वो अपनी दानिश के लिहाज से इस बात के अहल हैं कि मुल्क की क़यादत करें। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को एक बार फिर ओपोजिशन और चंद पार्टी रहनुमाओं की जानिब से शदीद तनकीद का सामना है। ट्रंप ने गुज़िश्ता रोज़ कोरोना टेस्टिंग की रफ्तार कम करने का हुक्म दिया था। गैर मुल्की खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक सदर ट्रंप की जानिब से टेस्ट की रफ्तार कम करने का हुक्म देने पर अमरीकी कांग्रेस की स्पीकर बरहम हो गई। कई रहनुमाओं का कहना है कि कोरोना टेस्टिंग की रफ्तार कम करने से बहरान खड़ा हो जाएगा। नैन्सी पेलोसी का कहना था कि कोरोना वबा फैलने से रोकने का तरीका टेस्टिंग, ट्रेसिंग और ट्रीटमेंट है। लोग जानना चाहते हैं कि टेस्ट की तादाद कम करने का आखिर क्यों कहा गया। उन्होंने कहा कि माहिरीन तजवीज़ कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट किए जाएं। स्पीकर पेलोसी का मजीद कहना था कि कोरोना टास्क फोर्स के अहलकारों को अगले हफ्ते कमेटी के सामने पेशी पर इस बारे में जवाब देना होगा। नैन्सी पेलोसी ने कहा कि सदर ट्रंप इखलाकी तौर पर ठीक नहीं और ना वो अपनी दानिश के लिहाज से इस बात के अहल हैं कि मुल्क की क़यादत करें। दूसरी जानिब रद्द अमल में सदर ट्रंप ने ट्वीट किया कि हमारी कोरोना टेस्टिंग की सलाहियत सबसे बेहतर और जदीद है। दूसरे मुल्कों के मुकाबले में ढाई करोड़ टेस्ट के तनासुब से ज़्यादा केसेस रिपोर्ट हुए। ट्रंप का कहना था कि इस मामले पर मेरा पैगाम वाज़ेह है। डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी जेफरी बर्मन की बरतरफी के बाद अमरीका में एक बहस छिड़ गई है। ट्रंप की जानिब से इस इकदाम पर उन्होंने सेनेट से नई नामजदगी तक ओहदा छोड़ने से इनकार कर दिया।
मुख्तलिफ ममालिक में कोरोना वायरस की वबा का ज़ोर टूट चुका है तो कहीं ये उरूज पर है और कहीं इसके केसेस और अमवात ना होने के बराबर हैं। तफसीलात इस रिपोर्ट में।
दुनिया भर में कोरोना वायरस की मूजी वबा ने मुसलसल अपने पंजे गाड़ रखे हैं, जिसके न सिर्फ मरीजों में बल्कि उससे अमवात में भी हर रोज़ इजाफा हो रहा है। ताहम गुज़िश्ता चौबीस घंटों के दौरान इस तादाद में कमी देखी गई और एक लाख तीस हज़ार नए मरीज सामने आए। मुख्तलिफ ममालिक में कोरोना वायरस की वबा का जोर टूट चुका है तो कहीं ये उरूज पर है और कहीं उसके केसेज और अमवात न होने के बराबर हैं। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद नब्बे लाख सड़सठ हज़ार छः सौ छियासी तक जा पहुँची है, जबकि उससे हलाकतें चार लाख सत्तर हज़ार सात सौ बानवे हो गईं। अमरीका ताहाल कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासरा मुल्क है, जहां न सिर्फ कोरोना मरीज बल्कि उससे हलाकतें भी अब तक दुनिया के तमाम ममालिक में सबसे ज़्यादा हैं। अमरीका में कोरोना वायरस से अब तक एक लाख बाईस हज़ार दो सौ सैंतालीस अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं, जबकि उससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद तेईस लाख छप्पन हज़ार छः सौ सत्तावन हो चुकी है। भारत में भी कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद में तेज़ी से इजाफा हो रहा है और वो इस फहरिस्त में आठवें नंबर पर आ गया है। भारत में कोरोना वायरस से तेरह हज़ार सात सौ तीन हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि उससे मुतासरा मरीजों की तादाद चार लाख छब्बीस हज़ार नौ सौ दस हो गई। ईरान में कोरोना वायरस से मरने वालों की कुल तादाद नौ हज़ार छः सौ तेईस हो गई, जबकि कोरोना के कुल केसेस दो लाख चार हज़ार नौ सौ बावन हो गए। तुर्की में कोरोना वायरस से जाँ बहक होने वालों की तादाद चार हज़ार नौ सौ पचास हो गई, जबकि कोरोना के कुल केसेस एक लाख सतासी हज़ार छः सौ पचासी हो गए। सऊदी अरब में कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात एक हज़ार दो सौ सड़सठ रिपोर्ट हुई हैं, जबकि उसके मरीजों की तादाद एक लाख सत्तावन हज़ार छः सौ बारह तक जा पहुँची है।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
YouTube पर TAG TV का चैनल Subscribe कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे।